भारत बनाम न्यूजीलैंड के बीच तीन मैचों की टी ट्वेंटी सीरीज का तीसरा टी ट्वेंटी मुकाबला खेला गया। आपको बता दें, ये मुकाबला डी एल एस मेथड की वजह से टाई हो गया, जहां भारतीय टीम ने एक सौ इकसठ रनों के लक्ष्य का जवाब देते हुए नौ ओवर में चार विकेट गंवाते हुए पचहत्तर रन बनाए। आज इस मुकाबले में भारतीय गेंदबाज जहां छाते हुए नजर आए, तो वहीं भारतीय बल्लेबाज अपनी छाप नहीं छोड़ पाए। दूसरे टी ट्वेंटी मुकाबले के हीरो suryakumar yadav इस मुकाबले में ढेर नजर आए, जिन्होंने मात्र तेरह रनों की पारी खेली। लेकिन suryakumar yadav ने अपनी तेरह रनों की इसी पारी के चलते एक बड़ा रिकॉर्ड अपने नाम कर लिया है। ये रिकॉर्ड क्या है, चले जानते हैं इस वीडियो में। आपको बता दें कि इस साल suryakumar yadav ने भारत के लिए अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में टी ट्वेंटी फॉर्मेट खेलते हुए एक हज़ार से ज़्यादा रन बनाए हैं। ऐसा करने वाले suryakumar yadav पहले भारतीय हैं। लेकिन अब suryakumar yadav ने ओवरऑल टी ट्वेंटी क्रिकेट, यानी कि जिसमें अंतर्राष्ट्रीय, घरेलू और साथ ही साथ I P L जैसे खेल शामिल हैं, इसमें suryakumar yadav ने कुल मिला के पंद्रह सौ से ज़्यादा रन बना लिए हैं। ऐसा करने वाले suryakumar yadav भारत के दूसरे खिलाड़ी हैं जिन्होंने एक कैलेंडर ईयर में टी ट्वेंटी फॉर्मेट में पंद्रह सौ से ज़्यादा रन बनाए हैं। उनसे पहले ये कारनामा पूर्व भारतीय कप्तान और स्टार बल्लेबाज विराट कोहली कर चुके हैं, जो सोलह सौ के पार जा चुके हैं। चलिए जानते हैं किसके नाम है सबसे ज्यादा रन। विराट कोहली की बात करें तो उन्होंने एक कैलेंडर ईयर में टी ट्वेंटी फॉर्मेट में उनतीस पारियों में सोलह सौ इकतालीस रन बनाए। वहीं suryakumar yadav इकतालीस पारी लेकर पंद्रह सौ तीन रन बना चुके हैं। इन दोनों ही बल्लेबाजों के बाद आता है श्रेयस अय्यर का नाम, जिन्होंने बयालीस पारी लेते हुए एक हज़ार दो सौ चौसठ रन बनाए हैं। कहना गलत नहीं होगा, जैसे जैसे दिन बीत रहे हैं suryakumar yadav रिकॉर्डों की झड़ी लगा रहे हैं। स्टार बैट्समैन हो तो suryakumar yadav जैसा, जो हर बार छोटी पारी भी खेले तो भी एक रिकॉर्ड बना दे। वीडियो अच्छी लगी हो तो शेयर एंड लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। फेसबुक पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक एंड फॉलो करना ना भूलें।